om shanti. आज है 14 जुलाई, आज अव्यक्त महावाक्य हैं, तो ये रिवाइज कोर्स है। मुरली है 25 नवंबर 2000 की। तो मीठे प्यारे बाबा ने मुरली के सार में समझाया, बाप समान बनने के लिए दो बातों की दृढ़ता रखो। बाप समान बनने के लिए दो बातों की दृढ़ता रखो, सम्मान में रहना है और सबको सम्मान देना है। सम्मान में रहना है और सबको सम्मान देना है। तो बाबा ने बहुत सुंदर सुंदर युक्तियों से हम बच्चों को समझाया है, श्रृंगारा है। बाबा ने कहा कि तुम बच्चों को पुरुषार्थ बहुत दृढ़ता से करना है, पुरुषार्थ में अलबेलापन ढीलापन नहीं रखना है। बाबा ने 6 मास का जो होमवर्क दिया था वो भी बच्चों से पूछा और बाबा ने कहा कि बाबा ये चाहते हैं कि मेरे बच्चे हर हाल में बाप समान बन करके दिखाएं, चाहे कोई आपकी इंसल्ट करे, कोई घृणा करे, अपमान करे, निंदा करे, कोई दुख भी दे, लेकिन आपके अंदर से उन आत्माओं के प्रति अशुभ भावना नहीं निकलनी चाहिए। आपके मन में सदा ही सबके लिए शुभ भावना होनी चाहिए, क्योंकि बाबा कहते हैं अगर अशुभ भाव आया तो आपकी स्थिति डाउन में चली जाएगी। ठीक है, इसके लिए बाबा ने कहा दृढ़ता को अपनाओ। जितना अपने ऊपर दृढ़ता रखेंगे, दृढ़ता का बल रखेंगे, तो आप बच्चे बाप समान बन पाएंगे। ये लक्ष्य रखना है कि मुझे बाप समान बनना है। बात नहीं बदलेगी, ना कोई व्यक्ति बदलेगा, ना कोई सेंटर बदलेगा, लेकिन मुझे स्वयं को बदल करके दिखलाना है। तो बाबा ने ऐसे समझाया कि अपने आप को परिवर्तन करो, दूसरे को मत देखो कि ये नहीं बदल रहा है, क्योंकि ब्रह्मा बाबा ने किसी को नहीं देखा, उन्होंने स्वयं को देखा। शिव बाबा ने क्या कहा वो किया और नंबर 1 में आए। इसलिए बाबा कहते कि दूसरों के चाहे कितने भी कमजोर आत्मा है ना, आपने उनकी कमी को बिल्कुल नहीं देखना है, आप उनको सहयोग दो। आपकी महानता है सहयोग देने में, चाहे 95% उसके अंदर गलतियां हैं, वो संस्कारों की वश है, 5% ही ठीक है, लेकिन फिर भी आपको उनकी अच्छाइयों को उनके सामने लाना है और उनको पुरुषार्थ में समर्थ बनाना है, समर्थी देनी है, शक्तिशाली बनाना है।
तो आइए सुनते हैं मुख्य आठ पॉइंट्स। पहला पॉइंट है, बाप दादा ने बच्चों की महिमा में क्या क्या कहा और कौन सा कर्तव्य याद दिलाया। तो बाबा ने बहुत प्यार से बच्चों की महिमा की। बाबा कहते कि आप बच्चे जो हैं बाप दादा के बहुत प्यारे ते प्यारे बच्चे हैं, मीठे ते मीठे बच्चे हैं, पूरे संसार में सबसे वीवीआईपी हैं। देखने में चाहे अति साधारण है, लेकिन बहुत बहुत विशेष बच्चे हैं, क्योंकि गुप्त वेश में आए बाप को पहचान लिया है ना। तो बाबा कहते देखो संसार के जो जो नामी ग्रामी लोग हैं, ज्ञानी, बड़े बड़े ज्ञानी हैं, वीआईपीज हैं, वो भी बाबा को पहचान नहीं सकते हैं। लेकिन मेरे बच्चों को दिव्य बुद्धि मिली, दिव्य नेत्र मिला है और बिल्कुल साधारण है, चाहे बुजुर्ग हैं, नब्बे साल के भी हैं, बीमार भी हैं, बिल्कुल साधारण है। और माताएं कितनी सिंपल माताएं हैं। बाबा कहते कैसे बाप को पहचाना है और कैसे बाप से मिलने आ गई हैं, चाहे टांगे चल भी नहीं रही हैं, लेकिन बाबा से मिलने मधुबन कैसे पहुंच जाते हैं, क्योंकि पहचान लिया। तो बाबा कहते नशा रहता है ना, और दिल ही दिल में माताएं गीत गाती हैं, हमने देखा हमने पाया शिव भोला भगवान। और फिर बाबा ने पूरे देश विदेश के सभी बच्चों को बहुत प्यार किया और बाबा ने कहा सभी का ये, सभी आत्माओं का एक साथ ये गीत है जो बच्चे गाते हैं, बाबा मीठा बाबा प्यारा बाबा, हमने जाना हमने देखा हमने पाया। तो ऐसे बाबा ने बच्चों की बहुत बहुत महिमा करके कहा कि बच्चों को अरब खरब से भी ज्यादा याद प्यार, इतना ढेर सारा याद प्यार दिया। और जो बाबा ने छह मास का होमवर्क दिया था वो भी चेक किया और फिर होमवर्क चेक करते हुए बाबा ने याद दिलाया कि बच्चे देखो प्रत्यक्षता कब होगी, क्योंकि बहुत आत्माएं दुखी हैं, दिल से पुकार रही हैं, उनकी दिल की पुकार बढ़ रही है। वो ऐसे पुकारती हैं, हे शांति देवा, हे सुख देवा, हे सच्चे खुशी देवा, थोड़ी अंजलि दे दो हमें, ऐसे पुकारते हैं। तो बाबा कहते सोचो कितनी कितनी बड़ी लाइनें लगी हैं, लेकिन प्रत्यक्षता आप बच्चों के कारण रुकी हुई है, क्योंकि आप बच्चे कहते तो हैं कि बाप समान बनना है, लेकिन कब बनोगे ये बताओ। तो बाबा कहते जल्दी जल्दी ये काम पूरा करो, क्योंकि वो आत्माएं आपका वेट कर रही हैं और बहुत दुखी हैं। उन आत्माओं के दुख को मिटाने की ताकत बाबा ने बच्चों को दी है।
दूसरा पॉइंट है, जब बाबा ने सेंटर और प्रवृत्ति में चक्कर लगाया तो किस बात पर ध्यान खिंचवाया? तो बाप दादा ने कहा, आज बाबा अमृत वेला से ही चक्कर लगाने गए। बाबा ने हर एक के घर में, लौकिक घर, प्रवृत्ति वालों के घर में चक्कर लगाया, सेंटर पर भी चक्कर लगाए। बाबा ने देखा कि बच्चों ने ब्रह्मा बाबा के बहुत सुंदर सुंदर चित्र जहां तहां लगाए हुए हैं। बाबा कहते बहुत अच्छी बात है, चित्र बहुत सुंदर लगाए हुए हैं, लेकिन चित्र को देख प्रेरणा क्या मिलती है? क्या प्रेरणा मिलती है? तो फॉलो फादर भी करना है ना, सिर्फ चित्र ही नहीं लगाने, फॉलो फादर करो बस। सोचो नहीं, प्लान नहीं बनाओ, ये करना है, ये नहीं करना है, ऐसे करना है, वैसे नहीं करना है, है ना। तो बाबा कहते जो बाप ने किया सो कॉपी करो बस, और थोड़ी ज्यादा कुछ करना है। तो कॉपी निकालना, फोटो स्टेट कॉपी निकालना कितना आसान है। पहले बाबा ने बन के दिखाया एग्जाम्पल, उनको ही फॉलो करना है ना। बाबा कहते ब्रह्मा बाबा के आगे तो कोई भी आदर्श नहीं था, लेकिन तुम्हारे आगे तो एकदम ब्रह्मा बाबा आदर्श है, इसलिए फॉलो फादर करो। चित्र भले रखो, बड़े बड़े रखो, अच्छे अच्छे रखो, लेकिन फोटो कॉपी बनो बाबा की, ब्रह्मा बाबा की। तीसरा पॉइंट है, कौन सा कोना पुरुषार्थ में मजबूत करना है और कैसे? तो बाप दादा ने कहा कि जैसे कोई चीज पैक की जाती है ना, तो उसके चारों कोने जो है अच्छी तरह से पैक किए जाते हैं। अगर कोई कोना लूज है तो वहां से चीज को टूटने का डर रहता है, है ना। इसलिए बाबा ने कहा कि तुम बच्चों ने लक्ष्य रखा है कि हमें बाप समान बनना है, बहुत अच्छा है। तो सभी के अंदर संकल्प भी अच्छा है, उमंग भी अच्छा है, लक्ष्य भी अच्छा है, ये तीनों बातें बहुत अच्छी है। लेकिन चौथा कोना वो थोड़ा सा वीक है, वो चौथा कोना है दृढ़ता। कौन सा है? दृढ़ता। तो बाबा कहते दृढ़ता को बार बार अंडरलाइन करो। बच्चे संकल्प करते हैं, नया नया प्लान बनाते हैं, अपना चार्ट भी बनाते हैं, अपने ऊपर अटेंशन भी देते हैं, लेकिन दृढ़ता ना रहने कारण फिर वो संकल्प ढीला पड़ जाता है। जब कोई परिस्थिति आती है तो क्या बोलते हैं, बाबा परिस्थिति आ गई क्या करें, है ना, ढीले हो गए अब क्या करें। बाबा कहते दृढ़ता उसको थोड़ी कहते हैं कि परिस्थिति आ गई और ढीले हो गए। दृढ़ता का मतलब है मर जाएं मिट जाएं लेकिन संकल्प ना जाए।
झुकना भी पड़े चाहे किसी बात के लिए, मरना भी पड़े, अपने आप को चाहे मोल्ड भी करना पड़े, बातें सहन भी करनी पड़े, चाहे सुनना भी पड़े किसी का, लेकिन जो संकल्प किया है वो पूरा करके ही दिखलाना है। पेपर तो आएंगे, बाबा तो बार बार ही कहते हैं कि पेपर नहीं आएंगे, ऐसा नहीं है, समस्या तो आएंगी आएंगी, लेकिन दृढ़ता अंदर में इतनी पक्की हो कि जो संकल्प कर लिया सो करके दिखाना है। अब चारों कोने मजबूत हैं, माना संकल्प भी बहुत अच्छा करते हैं, उमंग भी रखते हैं, लक्ष्य भी रखते हैं, लेकिन दृढ़ता भी उतनी ही रह जाए तो फिर बाप समान बनना कोई बहुत देरी लगाने वाली बात नहीं है, बहुत जल्दी से कार्य संपन्न हो सकता है। चौथा पॉइंट है, बाप दादा बच्चों से क्या करवाना चाहते हैं? तो बाप दादा कहते हैं कि मैं ये करवाना चाहता हूँ बच्चों से कि कोई भी बच्चों की इंसल्ट करे, कोई भी घृणा करे बच्चों से, कोई भी मेरे बच्चों का अपमान करे, निंदा करे या दुख दे, लेकिन बच्चों के अंदर से शुभ भावना उस आत्मा के प्रति जानी नहीं चाहिए। यह है सबसे बड़ा पुरुषार्थ, यह है सबसे बड़ी तपस्या कि सामने वाला निंदा भी कर रहा है, ग्लानि भी कर रहा है, नफरत भी कर रहा है, इंसल्ट भी कर रहा है, लेकिन हमारे मन में उनके प्रति बिल्कुल भी अशुभ भाव उठता ही नहीं है। तो बाबा कहते ऐसी स्थिति आप बच्चों को बनानी है, क्योंकि आप बच्चे ही तो चैलेंज करते हो ना माया को, है ना, प्रकृति को भी चैलेंज करते हो कि हम प्रकृति को जीतने वाले हैं, माया को जीतने वाले, माया जीत हैं और विश्व परिवर्तक हैं। तो ये छोटी छोटी बातें क्या परिवर्तन नहीं कर सकते? तो ये परिवर्तन बाबा हमारे में देखना चाहते हैं कि हमारी स्थिति सदा एक रस अचल अडोल रहे। पांचवा पॉइंट है, मायाजीत बनने के लिए कौन सा स्लोगन याद दिलाया बाबा ने? तो बाप दादा ने हम बच्चों को मायाजीत बनने के लिए एक स्लोगन याद दिलाया है, वो है मुझे बदल के दिखाना है, बदला नहीं लेना है। बदला नहीं लेना है, बदल कर दिखाना है। तो बाबा कहते देखो जो आत्माएं परवश हैं, अपने संस्कारों के परवश हैं, आपको चोट लगाएं, आपको दुख दें, आपको हिलाएं, लेकिन आप फिर भी उनकी नेगेटिव परिस्थिति को पॉजिटिव में बदल दो। इंसल्ट करे तो सहन करना आना चाहिए, गाली दे तो गुलाब के समान अनुभव हो, समस्या को परिवर्तन करना आना चाहिए, है ना। और बाबा कहते दिल से सदा ये निकलता रहे, मेरा बाबा मेरा बाबा, मैं बाबा का, बाबा मेरा, बस ये संकल्प निकलता रहे। तो बाबा कहते आपने फिर तो समझो माया को जीत ही लिया, है ना, माया जीत बन ही जाएंगे। जब अंदर से इतना दृढ़ हो जाएंगे कि कोई मुझे कुछ भी दे, है ना, लेकिन मुझे बदला नहीं लेना है, बदले की भावना मेरे अंदर नहीं होनी चाहिए। तो जब बदले की भावना अंदर से शांत हो जाएंगे, हम शीतल हो जाएंगे, तो बाबा से बुद्धि का कनेक्शन जुड़ेगा। तो बाबा कहते माया भले फिर आती रहेगी, तो आप कभी ये नहीं कहेंगे कि मेरा सेंटर बदली कर दो, मेरा स्थान बदली कर दो, इस आत्मा को बदली कर दो तब मैं ठीक हो जाऊंगी या हो जाऊंगा। बाबा कहते फिर ये सारी शिकायतें खत्म हो जाएंगी। जब दिल में पक्का कर लिया कि मुझे बदलना है, मुझे बदला नहीं लेना है। छठा पॉइंट है, माया और कौन से रूप में आ सकती है, लेकिन हमें क्या लक्ष्य रखना है। तो बाबा ने कहा कि देखो, माया तो अपने रूप समय प्रति समय बदलती जाती है, तो माया और रॉयल रूप में आएगी। रॉयल रूप, रॉयल रूप माना जो देखने में लगेगा कि ये माया नहीं है। जैसे मान लो किसी ने कोई कुछ सेवा की है और सेवा की तो कोई उसको मान शान देना भूल गया, उसका नाम लेना भूल गया और वो व्यक्ति हो गया नाराज, है ना। और उसको बहुत फीलिंग आ गई कि मैंने इतना बाबा की सेवा की, हर तरह से तन मन धन लगाया, लेकिन मेरे को तो अप्रिशिएट भी नहीं किया गया, है ना। तो फिर दूसरे कोई देखेंगे, उसकी बात सुनेंगे, किसी के पास वो दिल की बात करेंगे तो भी बोलेंगे हाँ हाँ ये तो ठीक है, अप्रिशिएट तो करना बनता ही था ना, इतना तो बोल देना चाहिए था कि इतना सेवाधारी है, है ना। ये एक एग्जाम्पल है। तो ये है माया का रॉयल रूप। देखने में क्या लग रहा है कि माया तो है नहीं, लेकिन है माया। किस लिए माया है कि हम मान शान के चक्कर में पड़ गए और वो हमें नहीं मिल रहा है, हमारी स्थिति खराब होगी, हमारा योग टूट गया, हमने जिस चीज को बात बताई, बात का माहौल बन गया, वायुमंडल बन गया, नेगेटिविटी फैल गई, हमारा भी योग टूटा और अनेकों का भी योग टूट गया। तो बाबा कहते ये माया का रॉयल रूप है जो बच्चों को तंग करता है। तो बाबा कहते कोई भी दुश्मन है ना, माया को पहचानो, माया का दुश्मन रूप अपने आप पहचानो, क्योंकि माया क्या करती है, अभी जाने वाली है ना, विदाई लेने वाली है, तो ये दुश्मन माया के पास जो भी छोटे मोटे अस्त्र शस्त्र हैं उनका प्रयोग करेगी बच्चों पर, है ना, अंत तक करती रहेगी कि किसी ना किसी तरीके इनको हरा दें, है ना। लेकिन बाबा कहते आप झुकना नहीं है, आपने झुकना नहीं है माया के आगे, माया को अपने आगे झुकाना है। बाबा कहते देखो अपना लक्ष्य याद रखो कि हमें तो बाप समान बनना है, ये लक्ष्य बाबा ने दिया है, ये हमेशा याद रखो। माया में उलझ गया तो लक्ष्य तो भूल जाएगा ना।
तो ये लक्ष्य याद रखो कि मुझे बाप समान बनना है। लेकिन बाबा कहते जब बच्चे माया में उलझ जाते हैं ना तो बड़ों तक बात जाती है, यहाँ तक कि दादी के पास बात जाती है, तो सामने वाले बोलते हैं दादी जी आपको पता नहीं है, बात ये ठीक है, ये बात सच्ची है, ऐसे होना चाहिए था, ऐसे नहीं हुआ ना, तो उसने फील किया, माना एग्जाम्पल इस रीति। तो ये माया अपने आप को ऐसे अनेक रूपों में आपके सामने लाएगी, अपने आप को सिद्ध भी करवाएगी मैं ठीक हूँ, लेकिन आप बच्चों ने उसके स्वरूप को पहचानना है और बाप समान बनने का लक्ष्य रखना है और ये लक्ष्य अपने जीवन में धारण करना है कि मुझे सम्मान में रहना है और सबको सम्मान देना है, है ना। अर्थात सम्मान लेना है, लेने से नहीं मिलेगा, मांगने से नहीं मिलेगा, लेकिन देने से मिलेगा। सम्मान में रहेंगे, सम्मान देंगे तो सम्मान मिलेगा। तो बाबा कहते यथार्थ क्या है, सम्मान पहले दो, फिर अपने आप को वापिस वो आपके पास आ जाएगा। ठीक है, बाबा कहते सम्मान बॉडी कॉन्शियस का नहीं, ब्राह्मण जीवन का सम्मान। ये सम्मान अंदर रहे, मैं श्रेष्ठ आत्मा हूँ, महान आत्मा हूँ, संपन्न बनने वाली आत्मा हूँ, है ना। तो ये दो बातें पक्की कर लो अपनी बुद्धि के अंदर कि हमने सम्मान में रहना है और सम्मान देना है। जब ये लक्ष्य दिन में पक्का कर लेंगे, अपने आप को बार बार रिवाइज कराते रहेंगे, तो अवस्था मजबूत रहेगी, अचल अडोल रहेगी और ढीले नहीं बनेंगे। बाबा कहते अगर कोई मन में बात आती है तो अमृत वेला बाबा के आगे रख दो और अपनी जांच करते रहो, फिर लक्ष्य पूरा हो जाएगा। लेकिन बाबा कहते कई बच्चों में क्या होता है, जब अपने पुरुषार्थ को पूरा अच्छी रीति नहीं कर पाते हैं तो क्रोध के अनेक रूप भी उनके सामने आ जाते हैं। तो क्रोध को ही पहचानना है कि पुरुषार्थ नहीं कर पा रहे, चिड़चिड़ापन, क्रोध भी अपने प्रति आता है। तो ऐसा अपने आप को चेक करना है, ऐसी अवस्था होने नहीं देनी है और अपने आप को याद दिलाते रहना है कि मुझ आत्मा को किसी को नहीं देखना है, बल्कि बाप समान बनकर ही दिखाना है। सातवां पॉइंट है, बाप समान बनने की विधि क्या है। तो बाबा ने बताया कि बाप समान कैसे बनना है। तो बाबा कहते देखो, ब्रह्मा बाबा ने बच्चों को हमेशा आगे रखा, चाहे बच्चों में 95% गलतियां थी, कमियां थी, भूलें थी, लेकिन बाबा ने 95 ने देखा, लेकिन 5% जो उनके अंदर विशेषताएं थी, गुण थे, उनको अप्रिशिएट किया, उनको बहुत उनकी महिमा की और उनको आगे बढ़ाया और संपन्न बनने में मददगार बने। तो इस प्रकार हम बच्चों को भी ब्रह्मा बाबा को फॉलो करना है।
निस्वार्थ प्रेम सबसे करना है, सबको हिम्मत दिलानी है। आत्माएं परवश हैं, अपने स्वभाव संस्कार के परवश हैं, क्योंकि बहुत जन्मों के संस्कार हैं। तो बाबा कहते उसको नहीं देखो कि ये परवश है, बल्कि रहम करो कि आत्मा कितनी परवश है, रहम करो, वो कमजोर है। कमजोर आत्मा को खराब बात बोल के कि आप हो ही ऐसे ऐसे और कमजोर नहीं बनाना है, बल्कि हिम्मत उसको भरनी है और उसकी कमी फैलानी नहीं है, सुनानी नहीं है। तो बाबा कहते जैसे मेरे पास आप बच्चे भी आए तो मैंने आपको क्या कहा, हमेशा मीठे बच्चे प्यारे बच्चे कह के ही बुलाया ना। ये तो नहीं कहा आप विकारी हो, आप तो बहुत गंदे हो, आप तो बहुत पतित हो, ऐसे बिल्कुल नहीं कहा। लेकिन बच्चों की विशेषताओं को ही बाबा ने श्रृंगारा, उन विशेषताओं को बच्चों को रिमाइंड करवाया, याद दिलाया, बार बार स्मृति स्वरूप बनाए। हिम्मत से स्मृति दिलाई ना, स्मृति दिलाई तो समर्थी आ गई, मना शक्ति आ गई। तो ऐसे ही फॉलो फादर करना है, हर एक आत्मा की विशेषता को आगे लाना है, उसको उससे रिमाइंड कराना है, उसको स्मृति दिलानी है कि आप इतनी महान आत्मा हो, इतनी ऊंच आत्मा हो, तब आत्मा श्रेष्ठ पुरुषार्थ कर सकती है। आठवां पॉइंट है, मायाजीत बनने की विधि क्या है और पुराने संस्कारों की रेखाएं मर्ज कब होंगी। वो बाबा ने बताया कि माया को दूर से ही परख लेना है, उसके लिए चाहिए साइलेंस की पावर, योग की शक्ति। योग की शक्ति से हम दूर से ही माया को पहचान लेंगे कि माया आ रही है, ये माया का रूप है और इस तरीके से मुझे इसको दूर भगाना है। तो दूर से ही पहचान लेना है योग की शक्ति से। बाबा कहते ये नहीं सोचना है कि माया क्यों आ गई, अब क्या करें। बाबा कहते माया तो अंतिम घड़ी तक आएगी, क्या करेंगे, अंतिम घड़ी तक ये पेपर लेती रहेगी आपका, है ना। तो आप सोचेंगे क्या करूं, कैसे करूं, अभी तो मैं पुरुषार्थी हूँ, तो ये होगी माया की खातिरी, लगेगा उसको कि ये तो डर गए मेरे से, तो और तंग करेगी, है ना। इसलिए क्या करना है, उसको दूर से परख कर योग की शक्ति के द्वारा उसको दूर से ही विदाई दे देनी है। और फिर आगे बाबा ने कहा कि जो हमारे श्रेष्ठ भाग्य की जो रेखाएं हम सदा इमर्ज करते रहें, जैसे पूरे कल्प में मेरा कितना श्रेष्ठ भाग्य है, है ना, बाबा ने मुझे पूरे कल्प के लिए कितना ऊंच भाग्य, इतना ऊंच वर्षा दे दिया, अभी मैं शिव बाबा की नजरों में हूँ, बाबा के दिल में बैठी हुई हूँ, बाबा मुझे अपने पलकों पर पाल रहे हैं, बाबा की परवरिश में हम पल रहे हैं, हम ही भगवान को जानते हैं, दुनिया कोई भी नहीं जानती है, परम धाम में भी बाबा के हम समीप रहते हैं, है ना। और सतयुग आदि में भी हम कृष्ण जी के साथ साथ फैमिली में रहते हैं। पूजा भी हमारी नंबर वन पे होती है द्वापर युग से शुरू। तो इस तरह से अपने भाग्य की जो स्मृतियां हैं उनको याद करते रहेंगे बार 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 बार, तो जो पुराने संस्कार है जो रावण के, वो अपने आप ही मर्ज हो जाएंगे, दब जाएंगे, खत्म हो जाएंगे और हम बन जाएंगे फिर से श्रेष्ठ पूज्य आत्मा, संपूर्ण निर्विकारी आत्मा। ठीक है, ओम शांति।